दिल्ली यूनिवसिटी में दिखा भगवा कदम तीन पदो पर ABVP का हुआ कब जा NSUI ने एक सीट पर मारी बाजी दिल्ली यूनिवसिटी छातरसंग चुनाप के नतीजे आ गए हैं जिसमें भगवा कदम देखने को मिला यानि के तीन पदो अद्द्दक्ष सचिप और सेउंग सचिप सीट पर ABVP ने कब जा कर लिया जबकि उपाद्दक्ष पद पर NSUI ने बाजी मारी है आपको पता दे अद्दक्ष पद पर ABVP के तुशाट डेड़ा ने 3,115 वोटों से जीत हासिल की है महीं उपाद्दक्ष पद पर NSUI के अभी धहिया 1,839 वोटों से जीते जिसके बाज से ही युनिवर्सिटी कैमपस में जश्न का माहौल है ABVP के कारेकरता पूरे जोश में नजर आ रही है अद्दक्ष पद पर ABVP के तुशाट डेड़ा को 23,460 वोट मिले जबकि NSUI के हितेश गुलिया को 20,345 वोट मिले वहीं उपाद्दक्ष पद पर NSUI के अभी धहिया ने ABVP के शुशान धनकड को 1,839 वोटों से हराया अभी धहिया को 22,331 तो शुशान धनकड को 20,502 वोट मिले सची पद पर ABVP के अरपिता को 24,534 वोट तो वही NSUI की यशणा शर्मा को 11,597 वोट मिले वहीं सची पद पर ABVP के सचिन बैसला को 24,955 वोट और NSUI के शुबम कुमार को 14,960 वोट मिले है ग्रयमंत्रिया मिशाने ट्विट कर दिल्ली युनिवरसिटी छातर संग चुनाब में ABVP को मिली प्रिचंट जीत पर परिशत के सभी कारे करता को हारदिक बदाय दी साती लिखा ये जीत राष्ट हित को सर्व प्रथम मानने वाली विचारधारा में यूवापीडी के विश्वास को दर्शाती है मुझे पूर्ण विश्वास है कि परिशत के कारे करता यूवाउ में स्वामी विवेकानन जी के आदर्शो और राष्ट वात की भाबना को जागरित रखने के लिए निरंतर संकिल्प भाप से कारे करते रहेंगे वह अदिक्षपत के लिए एबी बीपी के विजेई उमीदवात उशा देड़ा का कहना है कि हमारा मुख्य काम दिल्ली विश्विद्याले के चातरों के लिए मेट्रो रियायती पास बनवाना है सबसे हैं काम इसमें रहेगा कि हम मेट्रो कंसेशन पास दिल्ली विश्विद्याले के अंदर चातर पड़ने आता है उनके लिए मेट्रो कंसेशन पास दिलाएंगे और तीन साल बाद चुनाव हुआ है उसमां आपने देख लिया कि विजारती परिशत की पर्चम जीत हु हो सकता है हमसे कोई गलती हुई हो आगे इस ऐसी गलती नहीं होगी और हम जीते हैं जितनी भी उम्मीदें हो पूरी हो रही थी इसलिए हमें प्रचंट जीत मिलिया है हम लोग वो नहीं है कि चुनाव आए तो आज चुनाव आते ही चातरों के बीच चले जाएंगे हम दंतर चातरों के बीच कार रहे थे इसी कारणवर्स हमें विजय मिली है अब जीत को रेकर इसको क्या कहने जाएंगे तो कि हम जीते हैं और एक सीट एनर्टी लाई के हाथ भी आई है निश्चिंती अब हमेत्ती जो हम कार्णवर्स करते आ रहे थे य More उनका फल मिला है और आगे भी हम ऐसी परकार करते रहेंगे एक सीट के हमें हानी जरूर हुई है पर आने वाले समय में हम उस चीज को भी ठीक कर देंगे और निश्चिंती अगली बार विद्धारती परिशत चार जीरों से विज़े फटा करेगा मैं डूसर चुनाप पर कॉंग्रेसांसर दिफिंदर हुड़ा का क्या कुछ कहना है आईए आपको सुनाते हैं लेकिन उसके साथी अभी तही यह ने क्या कुछ कहा उससे पहले वो भी बता देते हैं पूला पूरा प्रशाशन दिल्ली पुलिस तरह तरह की बाधाएं एनसुआई के रस्ते में आई लेकिन हमारे उमिद्वारों ने बहतरीन चुनाव लड़ा और उपाध्यक्ष्पत पे हमारे भाई अभी दहिया जीते हैं मैं उनको बहुत बहुत बढ़ाई देता हूँ एतिहासिक मारजिन के साथ उपाद्धेक्षपत, वाइस प्रेजिन के पत पे हमारे भाई जीते हैं और अद्धेक्षपत पे भी काटे की टकर रही है हमारे अद्धेक्षपत के भले उमीदवार अद्धेक्षपत की दोनों की वोट गिनोगे तो बराबर वोट आये निस्वाई एवी बीपी की जबकि एवी बीपी के पीछे पूरी सरकार थी पूरा अड्मिस्टेशन था, पूरी दिल्ली पुलिस थी मगर उसके बावजूद सब भादाव को भेटते हुए इतनी शांदार बहतरीन जीत, मैं भाई अभी दया को एक पेसर के लड़ू खिला कर भूत भूत मैं इस जीत की मुबार्ख बादे आपको पता दे, एवी बीपी ने 2019 में दिल्ली विश्वदाले चुना में चार पदों में से तीन परी जीत दर्ज की थी और इस बार भी तीन सीटों पर इवी बीपी ने जीत हासिल की है इस खबर में बस इतना ही, अपडेट्स के लिए बने रही है, वन इंडिया हिंदी के साथ